नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल में। दोस्तों, आज हम मई के करंट अफेयर्स जो हैं तो उनको लेके आए हैं, ठीक है। तो फर्स्ट 15 डेज जो हैं मई के, तो उनके करंट अफेयर्स को आज हम डिस्कस करेंगे। जैसे कि दोस्तों, आप अगर आप पिछली वीडियोस से मेरे साथ जुड़े होंगे तो आपको पता होगा कि हमने जनवरी से एक सीरीज जो है वो उसको स्टार्ट किया था कि जनवरी के, फरवरी के, मार्च के, अप्रैल के जो करंट अफेयर्स हमारे हैं तो उनको हम कंप्लीट कर चुके हैं। तो ये हमारा जो टारगेट है कि कहाँ तक हमने जाना है, तो जो अभी हमारा करंट सितंबर जो मंथ चल रहा है तो अब तक जो है वो हमने जितने भी हमारे जनवरी से लेकर सितंबर तक करंट अफेयर्स हमारे बने हैं तो उनको हमने डिस्कस करना है। और इन करंट अफेयर्स को डिस्कस करने का मकसद सिर्फ ये नहीं है कि जो मतलब करंट अफेयर्स हमारे हो रहे हैं तो उनके बारे में ही डिस्कस करना, बल्कि उसके रिलेटेड जो उसके आसपास की इंफॉर्मेशन जो है तो उसको जो है वो कलेक्ट करना हमारा एक मेन मकसद होगा। सपोज करो कि हम जो है वो बात करते हैं कि कोई डीआरडीओ जो है वो एक एक्सरसाइज जो है वो कंडक्ट करता है किसी तट पे, ठीक है। तो फिर हम बात करते हैं कि डीआरडीओ जो है वो क्या है, ठीक है, किस मिनिस्ट्री के अंडर आती है, कब बनी थी, तो ये सब चीजें हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। करंट अफेयर्स का मतलब सिर्फ ये नहीं होता है कि जो चीज चल रहा है तो उसके बारे में, बल्कि वो चीज बनी कब थी, उसके प्रेजेंट सीईओ कौन है, उसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, या फिर कब से ये वर्किंग में है, ठीक है। तो इन सब चीजों के बारे में जब हम जानते हैं तो इससे हमारा इंफॉर्मेशन जिसको हम नॉलेज बोलते हैं तो वो हमारा जो है वो बड़ा स्ट्रांग हो जाता है। तो आइए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं, लेकिन वीडियो की शुरुआत करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसको सब्सक्राइब कर दो ताकि आने वाली वीडियोस डायरेक्टली आप तक पहुंच जाए। तो आइए दोस्तों शुरुआत करते हैं। दोस्तों शुरुआत करते हैं कि हमारा फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो क्या बना है, तो उसके बारे में देखते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है कि when is Ayushman Bharat day celebrated, ठीक है। तो आयुष्मान भारत डे जो है इसके बारे में हमने, हम सभी ने जो है वो सुना है। तो इसको बनाया कब जाता है, कब इसको सेलिब्रेट जो है वो किया जाता है आयुष्मान भारत डे को, तो दोस्तों थर्टीएथ अप्रैल जो है वो उसको सेलिब्रेट किया जाता है। 30 अप्रैल को आयुष्मान भारत डे जो है तो उसको सेलिब्रेट किया जाता है। अगला आता है कि which state government has recently launched Covid emergency loan scheme, ठीक है। तो कोविड इमरजेंसी लोन स्कीम इसको याद रखना, ये कौन सी स्टेट ने इसको लॉन्च किया है, तो इसको जो है वो हरियाणा ने लॉन्च किया है। हरियाणा की कैपिटल जो है वो चंडीगढ़ है और यहाँ के जो चीफ मिनिस्टर हैं उनका नाम मनोहर लाल खट्टर है। अगला क्वेश्चन हमारा बना है कि which state government has reduced the price of RTPCR test in private laboratories from 1700 to 500, ठीक है। तो पहले जो आरटीपीसीआर टेस्ट जो कि हमारा कोविड के रिलेटेड जो हमारा टेस्ट होता है आरटीपीसीआर, तो उसका रेट जो था वो प्राइवेट जो लेबोरेटरीज जो थी तो वहां पर इसका रेट जो था वो 1700, 1700 रुपये था। तो अब जो है वो उसको कम कर दिया गया है और वो कौन सी स्टेट में ने जो है वो इसको रिड्यूस किया, तो सत्रह सौ से लेके 500 तक, तो उस स्टेट का नाम है दोस्तों केरला। अगला क्वेश्चन हमारा है कि recently India and which country will organised two plus two ministerial dialogue between foreign minister, ठीक है। तो इंडिया और कौन सी जो कंट्री जो है वो उसके जो फॉरेन मिनिस्टर्स जो हैं तो वो मतलब मिनिस्ट्रियल डायलॉग जो है वो टू प्लस टू जो है वो उसको ऑर्गेनाइज करेंगे। तो दोस्तों उसका नाम दोस्तों रशिया है, इंडिया और रशिया। अगला क्वेश्चन बना है कि which country has announced the cessation of of coal production ठीक है the cessation of coal production जो है वो बाय दो हज़ार उनचास तक जो है वो कौन सी कंट्री ने अनाउंस किया है? तो दोस्तों उस कंट्री का नाम है पोलैंड। दोस्तों अगर हम पोलैंड की बात करें कि उसकी कैपिटल कहाँ पर है तो उसकी कैपिटल है वर्सा में, ठीक है। और अगर हम बात करें कि पोलैंड की करेंसी जो है वो क्या है तो उसका नाम है पोलिश ज्लोटी जो है तो वो वहाँ की करेंसी है। और प्रेसिडेंट जो है तो उनका नाम एंड्रेज द्वारला एंड्रेस द्वारला जो है वो वहाँ के प्रेसिडेंट है और ऑफिशियल लैंग्वेज जो है वो पोलैंड की वो पॉलिश है, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा बना है कि who has develop single crystal blades for helicopter engine recently, ठीक है। तो सिंगल क्रिस्टल ब्लेड्स जो हैं हेलीकॉप्टर के इंजन के लिए जो है वो उनको डेवलप किया है, तो वो किसने किया है? तो दोस्तों ये किया है डीआरडीओ। डीआरडीओ के बारे में हमें पता है कि डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन और ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस जो है तो उसके अंडर आता है। इसके हेड हेड की अगर हम बात करें डीआरडीओ के, तो इस समय जो डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी जो हैं तो वो इसके हेड हैं। अगला क्वेश्चन आता है कि where is the world longest pedestrian suspension bridge recently started, ठीक है। तो लॉन्गेस्ट कौन सा पेडेस्ट्रियन सस्पेंशन ब्रिज जो है तो ये कहां पर जो है वो इसको स्टार्ट किया गया है? तो दोस्तों इसको किया गया है पुर्तगाल में, ठीक है। तो पुर्तगाल की अगर हम बात करें इसकी कैपिटल की, तो इसकी पुर्तगाल की कैपिटल लिस्बन में है और यहाँ की जो करेंसी है तो वो है यूरो और मार्सेलो रेबेलो डी सौसा जो हैं तो वो यहाँ के प्रेसिडेंट हैं। अगला क्वेश्चन हमारा बना है कि which state government has launched the corona warrior scheme, ठीक है। तो कोरोना वॉरियर स्कीम जो है तो उसको लॉन्च किया गया है कौन सी स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा? तो दोस्तों उसका नाम मध्य प्रदेश है, ठीक है। और who has recently been appointed by RBI to the central board of directors, ठीक है। तो आरबीआई के द्वारा सेंट्रल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जो है वो डायरेक्टर्स के तौर पे जो है वो किसको अपॉइंट किया गया है? तो दोस्तों उनका नाम अजय सेठ है। अगला क्वेश्चन हमारा बना है कि which state has recently signed two agreement with Bhutan and Nagaland for purchase of oxygen, ठीक है। तो ऑक्सीजन को परचेज करने के लिए दो एग्रीमेंट जो है वो साइन किए गए हैं। तो कौन सी स्टेट ने ये एग्रीमेंट साइन किए गए हैं भूटान और नागालैंड के साथ? तो दोस्तों उसका नाम है आसाम। दोस्तों आसाम की अगर हम कैपिटल की बात करें तो दिसपुर है और हिमांता विस्वा सरम जो है तो वो यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं। अगला क्वेश्चन हमारा बना है कि which state government has approved the Harihar policy for the upliftment of the orphan who came to the Bal Griha ठीक है? तो ये हरिहार पॉलिसी जो है, वो ऑर्फन्स के लिए शुरू की गई है। ये कौन सी स्टेट गवर्नमेंट जो है तो उसने इसको शुरू किया है? तो दोस्तों, हरियाणा ने जो है वो इसको शुरू किया गया है। अगला क्वेश्चन है कि which bank has recently started operation as a small finance bank जो है तो ये ऑपरेशन जो है वो स्टार्ट किया गया है। तो ये कौन से बैंक के द्वारा शुरू किया गया है? तो दोस्तों, इस बैंक का नाम है Shivalik small financial Shivalik small finance bank जो है तो इसके द्वारा जो है वो इसको शुरू किया गया है। जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन बना है तो वो क्या क्वेश्चन है हमारा, उसको देखते हैं कि how much did the Punjab government increase the amount under the blessing scheme ठीक है तो जो ब्लेसिंग स्कीम है तो ये पंजाब गवर्नमेंट जो है उसके द्वारा लॉन्च किया गया था। तो अब वो क्या कर रही है कि इसमें जो है वो पैसे जो थे तो उनको जो है वो इंक्रीज कर रही है। तो कितने पैसे जो है वो इंक्रीज कर रही हैं तो वो फिफ्टी वन थाउज़ेंड ठीक है तो फिफ्टी वन थाउज़ेंड रुपीज जो है वो उनको इंक्रीज किया गया है। अगला क्वेश्चन आता है कि when is international day international day celebrated international labour day celebrated ठीक है तो इंटरनेशनल लेबर डे जो है उसको कब जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है? International L A B O U R labour day तो उसको जो है वो एक मई को जो है वो उसको सेलिब्रेट किया जाता है। अगला क्वेश्चन हमारा बना है कि which country has launched a multi screen test system to detect disease like H H I V B N C and syphilis ठीक है तो ये कौन सी कंट्री जो है वो उसने इस स्कीम को जो है वो, इस टेस्ट को जो है वो शुरू किया गया है तो उस कंट्री का नाम दोस्तों रशिया है। रशिया के इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में मैंने आपको बताया है पहले का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which bank has reduced home loan interest rates recently ठीक है तो होम लोन इंटरेस्ट जो है, इसको जो है वो कम किया है कौन से बैंक के द्वारा? तो दोस्तों उस बैंक का नाम स्टेट बैंक ऑफ़ इंडिया है। अगला क्वेश्चन हमारा बना है कि which IIT has recently transformed an existing nitrogen plant into an oxygen generator IIT Bombay के द्वारा जो है वो इसको किया गया है। दोस्तों क्या क्वेश्चन था कि आईआईटी कौन सी आईआईटी जो है उसने ट्रांसफॉर्म किया है एग्जिस्टिंग नाइट्रोजन प्लांट को ऑक्सीजन जनरेटर में, ठीक है? तो एग्जिस्टिंग नाइट्रोजन प्लांट को किसमें? ऑक्सीजन जनरेटर में जो है वो उसको ट्रांसफॉर्म किया है। तो दोस्तों कौन सी आईआईटी ने उसको किया है? तो दोस्तों उसका नाम आईआईटी बॉम्बे है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बना है कि what is the percentage increase in sales of electric cars in the first quarter of 2021 ठीक है? तो कितनी परसेंटेज जो है वो इंक्रीज हुई है सेल्स ऑफ़ इलेक्ट्रिक कार्स ठीक है? तो जो इलेक्ट्रिक कार्स जो है तो उसमें कितनी परसेंटेज जो है वो आई है फ़र्स्ट क्वार्टर ऑफ़ 2021 ठीक है? तो क्वार्टर जो होता है वो तीन महीने का होता है, ठीक है? तो वो कितनी 140 परसेंट जो है वो इंक्रीज हुआ है।
अगला क्वेश्चन हमारा बना है कि विच, अब इसके पीछे जो है वो वजह क्या है? वजह ये है कि पेट्रोल या फिर डीजल जो है इसके दाम जो है वो बढ़ रहे हैं, इतने बढ़ रहे हैं कि लोग जो है वो मजबूर हो चुके हैं कि अब जो है वो इलेक्ट्रिक कार्स, जो कि गवर्नमेंट का एक इनिशिएटिव भी है कि इलेक्ट्रिक कार्स जो है तो उनको जो है वो शुरू करते हैं, करना जो है वो गवर्नमेंट का एक मकसद है, ठीक है। तो अब जो है वो गवर्नमेंट भी इसके ऊपर जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान दे रही है और लोग भी जो है वो इसमें जो है वो कहीं ना कहीं जो है वो रुचि ले रहे हैं, तभी जो है ये परसेंटेज जो है वो इंक्रीज हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बना है कि which company has announced the introduction of the fact box feature on the users timeline, ठीक है। तो वो कौन सी कंपनी जो है वो उसने इसको इंट्रोड्यूस किया है, किसको, fact box, fact, fact box feature को ऑन द यूजर्स टाइमलाइन। तो उस कंपनी का नाम दोस्तों ट्विटर है। ट्विटर अभी पीछे जो था वो चर्चा में रहा था। अगर हम ट्विटर की बात करें तो ट्विटर 2006 में जो है वो आ, बना था और इसका जो हेडक्वार्टर जो है वो कैलिफोर्निया यूएसए जो है तो वहाँ पर इसका हेडक्वार्टर है। और जैक डॉर्सी जो है वो इसके ट्विटर के सीईओ जो हैं तो वो इसके सीईओ हैं, ठीक है, जैक डॉर्सी। देखो ट्विटर ने अभी पीछे क्या किया था, देखो एक ऐसा जो है वो एक ग्रीन टिक जो है वो आता है किसी मतलब जो फेमस बंदा होता है तो उसके नाम से, ठीक है, कि जिसे हमें ये पता चलता है कि जैसे मैंने मेरा एक अकाउंट होगा तो ट्विटर का अकाउंट होगा तो उसके ऊपर अगर ये टिक होगा तो it means कि वो मेरा जो है वो मेरा पर्सनल है। अदरवाइज अगर मैं सपोज करो कि जैसे प्रधानमंत्री जी हैं, ठीक है, तो उनके नाम पे बहुत सारे लोगों ने फेक अकाउंट जो है वो बनाए होते हैं, लेकिन जिसके ऊपर ऐसा टिक होगा तो it means कि वो वाला उनका उनका ही होगा, असली होगा वो वाला, ठीक है। तो वो वाला टिक जो था तो वो जो, जो हमारे उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू जो हैं तो उनका हटा दिया गया था ट्विटर के द्वारा, ठीक है। तो किसी वजह से जो है वो उन्होंने हटाया होगा, लेकिन बाद में जो है वो कुछ ऐसा विवाद भी हुआ था कुछ, और उसके बाद जो है वो उसको दोबारा से जो है वो लगा दिया गया था। तो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जो थे तो उनके बारे में मैंने आपको बता दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि recently Boeing has announced dollar ten million emergency aid to which country, ठीक है। तो बोइंग जो है तो उसने अनाउंस किया गया है कि टेन डॉलर मिलियन जो है वो इमरजेंसी एड जो है वो दी जाएगी कौन सी कंट्री को, तो दोस्तों वो कंट्री हमारी इंडिया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बना है कि which countries Yanbu port, ठीक है, तो वो कौन सी कंट्री का यानबू पोर्ट, याद रखना Yanbu port has been targeted with explosive laden drones, ठीक है। तो उसको टारगेट किया गया विद किसके साथ, एक्सप्लोजिव लेडन ड्रोन के साथ। तो दोस्तों वो कौन सी कंट्री का है, तो उसका नाम है दोस्तों सऊदी अरेबिया। दोस्तों अगर हम सऊदी अरेबिया की बात करें तो इसकी रियाद जो है वो यहाँ पर इसकी कैपिटल है, ठीक है, रियाद। और किंग जो है यहाँ के तो उनका नाम सलमान ऑफ सऊदी अरेबिया है, ठीक है। तो सलाम, ठीक है, तो किंग को ऐसे बोला जाता है कि सलमान ऑफ सऊदी अरेबिया, ठीक है। और ये एशियन कॉन्टिनेंट जो है, हमारा एशियन कॉन्टिनेंट में इंडिया भी आता है और ये सऊदी अरेबिया भी एशियन कॉन्टिनेंट के बीच में जो है वो आता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा बना है कि which state government has cancelled the leave of all health officials, ठीक है। तो जितने हेल्थ ऑफिशियल्स जो थे तो उन्होंने लीव लेनी थी, लेकिन पीछे हमें पता है कि कोविड नाइन्टीन चल रहा था, तो जिसके चलते जो है वो स्टेट गवर्नमेंट ने कैंसिल कर दी थी सभी की लीव। तो वो कौन सी स्टेट है, तो उस स्टेट का नाम दोस्तों बिहार है। बिहार की अगर हम कैपिटल की बात करें, कैपिटल इसके पटना है और नीतीश कुमार जो है वो इसके चीफ मिनिस्टर हैं और फागू चौहान जो है वो यहाँ के गवर्नर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बना है कि recently Amitabh Chaudhry has become the MD and CEO of which state bank, ठीक है, कि दोबारा से बने हैं, पहले भी वो उसी के थे और अब भी जो है वो उसी बैंक के जो है वो एमडी और सीईओ जो है वो बने हैं। कौन? अमिताभ चौधरी। तो दोस्तों उस बैंक का नाम एक्सिस बैंक है, ठीक है, एक्सिस बैंक। एक्सिस बैंक जो है वो उसके सीईओ जैसे हमने बात की कि अमिताभ चौधरी हैं और मुंबई में जो है वो इसका हेडक्वार्टर है और ये 1993 में जो है वो बना था और कहां पर बना था? अहमदाबाद में बना था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बनता है कि recently the application of GI tag of Matti banana, ठीक है, Matti banana of which state has been given, ठीक है। तो एप्लीकेशन जो है वो एप्लीकेशन फॉर जीआई, ठीक है, जियोग्राफिकल आइडेंटिफिकेशन टैग जो है वो किसको, मट्टी बनाना जो है वो उसको दिया गया। तो ये कौन सी स्टेट का है? तो दोस्तों इस स्टेट का नाम तमिलनाडु है। अगला क्वेश्चन हमारा बना है कि who was awarded the order of rising sun of Japan, ठीक है, तो ये कौन बना था, किसको ये वाला अवार्ड दिया गया, order of rising sun of Japan? तो दोस्तों उनका नाम था थंगजम दबली सिंह, ठीक है। तो थंगजम दबली सिंह जो थे तो उनको जो है order of rising sun of Japan जो है वो इसका खिताब जो है वो उनको मिला है, ये वाला अवार्ड जो है वो उनको मिला है। किसको? थंगजम दबली सिंह, ठीक है, थंगजम दबली सिंह जो है वो उनको ये वाला अवार्ड जो है वो दिया गया है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे कौन कौन से बने हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है कि when is world laughter day celebrated. तो ये हमें याद होना चाहिए, एक मई को वर्ल्ड लेबर डे होता है और दो मई को जो है वो वर्ल्ड लाफ्टर डे जो है वो उसको सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। तो लाफ्टर मतलब जो ठहाके लगाते हैं ना, हंसते हैं ऐसे ठहाके लगा के जोर जोर से, तो उसको बोलते हैं वर्ल्ड लाफ्टर डे, ठीक है। तो ये कब बनाया जाता है? सेकंड ऑफ मई जो है वो को बनाया जाता है world laughter day. According to the Brand Finance report, which number has LIC become the most valuable brand globally, ठीक है। तो ग्लोबली जो है वो एल आई सी जो है तो उसको एक ब्रांड के तौर पे कौन सा नंबर जो है वो मिला है? तो दोस्तों एल आई सी को टेंथ नंबर जो है वो मिला है, ठीक है।
तो टेंथ नंबर जो है वो एलआईसी को मिला है ग्लोबली, ठीक है, वर्ल्डली, ठीक है, ग्लोबली हम बोल सकते हैं पूरे वर्ल्ड में। अगला क्वेश्चन हमारा बना है कि which state has started a unified command centre for Covid management, ठीक है, तो यूनिफाइड कमांड सेंटर बनाया गया है कोविड मैनेजमेंट के लिए, तो कौन सी स्टेट के द्वारा बनाया गया है? तो दोस्तों उस वो स्टेट जो है वो वही तमिलनाडु है। अगला क्वेश्चन बना है कि who has started breathing and recovery scheme, ठीक है, breathing breathing and recovery scheme to provide necessary financial support to MSME को सपोर्ट करने के लिए जो है तो किसने ये शुरू किया गया है? तो दोस्तों S I D B I SIDBI के द्वारा शुरू किया गया है। दोस्तों अगर हम बात करें एमएसएमई की, तो एमएसएमई की फुल फॉर्म होती है ministry of micro small and medium enterprises, ठीक है, और इसका हेडक्वार्टर की अगर हम बात करें तो न्यू दिल्ली में है और ये 2007 में बना था। लेकिन जब हम बात करते हैं सिडबी की, तो सिडबी की फुल फॉर्म होती है small industry development bank of India, ठीक है, और ये 1990 में बना था और इसका हेडक्वार्टर जो है वो ये उत्तर प्रदेश के लखनऊ में इसका जो है वो सिडबी का हेडक्वार्टर है। अगला क्वेश्चन हमारा बना है कि which state has decided to appoint oxygen nurse to prevent wastage of oxygen in hospital hospitals, ठीक है, तो कौन सी स्टेट ने इसको डिसाइड किया है अपॉइंट करने के लिए ऑक्सीजन नर्सेस को, ठीक है, प्रिवेंट करने के लिए, रोकने के लिए wastage of oxygen in hospitals में, तो ये महाराष्ट्र जो है तो उसने इसको शुरू किया है, ठीक है। तो उद्धव ठाकरे जो है वो यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं और मुंबई इसकी कैपिटल है। अगला क्वेश्चन हमारा बना है कि which state has announced the return of Benin bronze salt artefacts of to Nigeria, ठीक है, तो ये कौन सी कंट्री जो है उसने अनाउंस किया गया है return of Benin bronze salt artefacts to Nigeria, तो ये जर्मनी ने, ने जो है इसको अनाउंस किया है। दोस्तों अगर हम जर्मनी की बात करें तो जर्मनी की कैपिटल जो है वो बर्लिन में है और फ्रैंक वाल्टर सेनमेयर सेनमीर जो है तो वो यहाँ के प्रेसिडेंट हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बना है कि which organisation has launched Defender Europe 21, इसको याद रखना, Defender Europe 21 a joint military exercise in Albania, ठीक है, अल्बानिया में, तो ये कौन सी ऑर्गेनाइजेशन जो है तो उसने इसको जो है वो लॉन्च किया है, तो दोस्तों उस ऑर्गेनाइजेशन का नाम नेटो है। नेटो की दोस्तों अगर हम फुल फॉर्म की बात करें तो नॉर्थ एटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन इसकी फुल फॉर्म है। एंड then जी इसका जो हेडक्वार्टर है तो ये बेल्जियम में इसका हेडक्वार्टर है और ये बनी कहाँ पर थी, ये बनी थी वाशिंगटन डीसी जो है यूएसए में, तो वहां पर जो है ये बनी थी नेटो। अगला क्वेश्चन आता है कि who has been appointed as the charge affairs as the US embassy in New Delhi, ठीक है, तो चार्ज अफेयर्स के लिए जो है वो किसको अपॉइंट जो है वो बनाया गया है, यूएस एम्बेसी, यूएस की जो एम्बेसी है न्यू दिल्ली में, तो यहाँ पर तो उनका नाम है दोस्तों डैनियल स्मिथ जो है उनको अपॉइंट किया गया है। अगला क्वेश्चन हमारा बना है कि which state has celebrated its statehood day on first May. तो पहली मई को एक तो हम लेबर डे बनाते हैं, दूसरा हो गया कि इंडिया की एक ऐसी स्टेट है जो स्टेटहुड डे जो है वो एक मई को बनाती है और उस स्टेट का नाम क्या है दोस्तों? गुजरात। गुजरात की कैपिटल गांधीनगर। इंपॉर्टेंट तथ्य जो है तो वो मैंने आपको पहले के बताए हुए हैं। अगला क्वेश्चन हमारा बना है कि recently the president of which company has started the oxygen on wheels project in Maharashtra. तो महाराष्ट्र में एक प्रोजेक्ट जो है वो उसको शुरू किया गया था ऑक्सीजन ऑन व्हील्स, ठीक है। तो ऑक्सीजन के बारे में देखो बहुत सारे क्वेश्चंस यहाँ पर बन रहे हैं। जैसे कि हमें पता है कि ऑक्सीजन की जब कोविड आया था तो तब जो थी वो ऑक्सीजन की इंडिया में बहुत जो है वो कमी पाई गई थी। तो फिर ऑक्सीजन के चलते बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस जहाँ हैं या फिर बहुत सारी कंपनीज हैं तो जो मतलब उन्होंने जो थे वो अपनी तरफ से जो है वो ऑक्सीजन जो थी वो डोनेट की थी। तो वैसा ही क्वेश्चन यहाँ पर बना है कि मुंबई महाराष्ट्र में ऑक्सीजन ऑन व्हील एक प्रोजेक्ट जो है वो उसको शुरू किया गया था, कौन सी कंपनी के द्वारा शुरू किया गया था? तो दोस्तों उसका नाम है महिंद्रा ग्रुप। दोस्तों अगर हम महिंद्रा ग्रुप की बात करें तो ये एक इंडियन कंपनी है और इसके जो सीईओ जो हैं, सीईओ जो हैं, तो उनका नाम आनंद महिंद्रा है और इसका हेडक्वार्टर जो है तो वो मुंबई में है और ये 2 अक्टूबर 1945 को जो है ये महिंद्रा जो है वो ग्रुप जो है वो बना था, ठीक है। तो ये इंडिया को जब फ्रीडम मिली थी ना, उससे भी दो साल पहले का महिंद्रा ग्रुप जो है ये बना है। अगला क्वेश्चन हमारा बना बना है कि which state government has declared working professional journalist as frontline Covid warrior, ठीक है। तो ये किसने जो है वो डिक्लेयर किया गया है working professional journalist as journalist जो है तो उनको as a frontline Covid warriors का दर्जा जो है वो कौन सी स्टेट ने जो है वो दिया है? तो दोस्तों उस स्टेट का नाम उड़ीसा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों हमारा बना है, आजा भाई, who has recently taken over as the new member of railway board, ठीक है। तो रेलवे बोर्ड का नया मेंबर जो है वो किसको बनाया गया है? तो दोस्तों उनका नाम संजय मोहांती है, ठीक है। तो संजय मोहांती को रेलवे बोर्ड का नया मेंबर जो है वो बनाया गया है। अगला क्वेश्चन हमारा बना है कि वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे जो है वो उसको कब सेलिब्रेट किया जाता है? वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे को सेलिब्रेट किया जाता है दोस्तों तीन मई को जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है। एक मई लेबर डे, दो मई लाफ्टर डे और तीन मई को जो है वो वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे जो है उसको सेलिब्रेट किया जाता है। अगला क्वेश्चन हमारा बना है कि who has been appointed as athlete ambassador for the IOC's believe in believe in sports campaign, ठीक है। तो बिलीव इन स्पोर्ट्स कैंपेन एक लॉन्च किया गया है और उसके द्वारा एक ब्रांड एम्बेसडर जो है वो बनाया गया है। कौन से एथलीट को जो है वो बनाया गया है? तो दोस्तों उसका नाम पीवी सिंधु है। दोस्तों अगर हम बात करें पीवी सिंधु का नाम तो हमने सुना ही होगा, तो उनका पूरा नाम जो है वो क्या है? तो उनका नाम पुसारला वेंकटा सिंधु है, उनका जो नाम जो है तो वो पूरा नाम है। क्या है? पुसारला वेंकटा सिंधु जो है वो उनका पूरा नाम है। और उनके जो कोच हैं, ऐसा क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि पीवी सिंधु के कोच का क्या नाम है, तो उनका नाम पर्क ते संग, ठीक है, पर्क ते सिंह, मतलब एक चाइनीज नेम है, हमें नहीं पता कि चाइनीज है कि जापान का बंदा है, बट हाँ कोच जो है वो उनका नाम पर्क ते संग जो है वो उनके पीवी सिंधु के, सिंधु के जो कोच हैं तो उनका नाम है। अगला क्वेश्चन है कि which state government has planned to provide more than two lakh tap water connections, ठीक है, तो दो लाख से ज्यादा टैप वाटर कनेक्शन जो है वो प्रोवाइड करने के लिए प्लान किया था, वो कौन सी वो कौन सी स्टेट है इंडिया की जिसने प्लान किया था? तो दोस्तों उस स्टेट का नाम हिमाचल प्रदेश है। हिमाचल प्रदेश की दोस्तों कैपिटल की बात करें तो वो जैसे पहले जम्मू कश्मीर की हुआ करती थी या फिर अभी भी हुआ करती है, तो बस वैसा ही सीन था कि दो जगह जगहों पे जो है वो हिमाचल प्रदेश की कैपिटल थी। समर की कैपिटल जो है वो शिमला में होती है हिमाचल की, और विंटर की कैपिटल जो है वो धर्मशाला में होती है हिमाचल की। अगर हम इसके चीफ मिनिस्टर की बात करें तो जयराम ठाकुर जो हैं वो हिमाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं, और गवर्नर की बात करें तो उनका नाम श्री राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर जो हैं तो वो यहाँ के गवर्नर हैं, ठीक है, श्री राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर जो हैं वो हिमाचल प्रदेश के गवर्नर हैं। अगला क्वेश्चन हमारा बना है कि recently passed away Pandit Devvrat Chaudhary, तो ये याद रखना कि ये नाम है पंडित देवव्रत चौधरी वाज फेमस, वो क्या थे? वो थे एक सितार प्लेयर थे, ठीक है, तो सितार प्लेयर सितार बजाते थे, कौन बजाते थे? पंडित देवव्रत चौधरी, वो अभी पीछे मई में जो है वो उनकी डेथ हो गई थी। अगला क्वेश्चन आता है कि recently the statue of Kamala Harris mother will be kept in Madame Tussauds wax museum of which city, ठीक है, तो कौन सी सिटी? न्यूयॉर्क की एक सिटी है जिस सिटी का नाम है ये, तो यहाँ पर जो है वो कमला हैरिस जो है तो उनकी माँ जो है तो उनका स्टैचू जो है वो उसको बनाया जाएगा, ऐसा बोला गया था, ठीक है, और बना भी दिया गया है। दोस्तों अगर हम कमला हैरिस की बात करें तो कमला हैरिस जो अमेरिका की वाइस प्रेसिडेंट हैं और जियो बिडेन जो है वो वहाँ के प्रेसिडेंट हैं, और जो कमला हैरिस हैं उनका इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि उनका ताल्लुक कहीं ना कहीं इंडिया के साथ है, क्योंकि ऐसा बोला जाता है कि जो अफ्रीकन कंट्रीज हैं तो अफ्रीकन कंट्रीज से उनकी, अब ये नहीं मुझे पूरा पता है कि मम्मी जो उसके उनके I think पापा जो थे तो वो जो थे वो अफ्रीकन कंट्रीज थे और से बिलोंग करते थे, और उनकी जो मम्मी जो थी कमला हैरिस की तो वो इंडिया की जो साउथर्न साउदर्न स्टेट्स हैं तमिलनाडु के आसपास की, तो यहाँ से जो है वो ताल्लुक रखती थी उनकी मम्मा, ठीक है, तो इसलिए जो है वो इंपॉर्टेंट हो जाता है इंडिया के लिए कि कमला हैरिस जो अमेरिका की वाइस प्रेसिडेंट हैं प्रेजेंटली, तो उनके बारे में जानना जो है वो हमारे लिए इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है।
अगला क्वेश्चन हमारा बना है कि in which country will the Asian boxing championship 2021 be held ठीक है तो एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप जो है 2021 की तो ये कौन सी कंट्री में होगी? ऐसा बोला जाता है कि कौन सी कंट्री में यूनाइटेड अरब एमिरेट जो है वो यहाँ पर होगी। जैसे कि जो 2021 का जो आईपीएल जो था, इंडियन प्रीमियर लीग जो थी, तो वो पहले तो इंडिया में हुआ था, लेकिन जो उसका दूसरा चरण अभी चल रहा है तो वो भी यूएई यूनाइटेड अरब एमिरेट जो है तो यहाँ पर चल रहा है। और एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप भी जो है वो यहाँ पर ही होनी है। अगला क्वेश्चन हमारा बना है कि who has won the title of Portugal Grand Prix recently ठीक है तो पुर्तगाल ग्रैंड प्रिक्स रिसेंटली ये वाला टाइटल जो है तो ये किसने जीता है? तो दोस्तों इनका नाम लेविस हैमिल्टन है। दोस्तों अगर हम लेविस हैमिल्टन की बात करें तो 1985 में इनका जन्म होता है और ये इंग्लैंड के एक खिलाड़ी हैं जो कि कौन सी टीम मतलब इंग्लैंड की ही एक टीम है और किसमें कौन सी टीम है, करंट टीम जो इनकी है तो उसका नाम है Mercedes AMG Petronas F1 team ठीक है तो इनकी टीम का क्या नाम है? Mercedes AMG Petron F1 team जो है तो उसके करंट प्लेयर हैं कौन? लेविस हैमिल्टन। तो ये जो लेविस हैमिल्टन जो है तो इनको पुर्तगाल ग्रैंड प्रिक्स का जो टाइटल जो है तो वो इन्होंने जीता है अभी रिसेंटली। नेक्स्ट क्वेश्चन बना है कि वर्ल्ड एस्थमा डे जो है वो उसको कब सेलिब्रेट किया जाता है? वर्ल्ड एस्थमा डे जो है वो उसको फोर्थ ऑफ़ मई को सेलिब्रेट किया जाता है। तीन मई को वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे मनाया जाता है और चार मई को वर्ल्ड एस्थमा डे जो है उसको सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों हमारा बना है कि which state government has recently postpone the Char Dham Yatra because of Covid 19 ठीक है तो कोविड 19 पहले बड़ा ज़बरदस्त फैला हुआ था इंडिया में, अभी जो है वो इसमें थोड़ा कंट्रोल है। तो चार धाम यात्रा जो थी तो उसको जो था वो इसके चलते पोस्टपोन कर दिया गया था। वो कौन सी स्टेट है इंडिया की जिसने इसको पोस्टपोन किया था? तो दोस्तों उसका नाम उत्तराखंड है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बना है कि where has the Indian army recently set up its first green solar power plant ठीक है तो पहला ग्रीन सोलर पावर प्लांट जो है उसको रिसेंटली जो है वो सेटअप किया गया है। तो ये कहाँ पर इसको सेटअप किया गया है? तो दोस्तों इसको सिक्किम में किया गया है। दोस्तों अगर हम सिक्किम की बात करें कि इसकी कैपिटल कहाँ पर है तो गैंगटॉक इसकी कैपिटल है। और चीफ मिनिस्टर की बात करें तो प्रेम सिंह तमंग जो है वो इसके चीफ मिनिस्टर हैं। और गवर्नर की बात करें तो गंगा प्रसाद जो है वो सिक्किम के गवर्नर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बना है कि recently the Reserve Bank of India has imposed a fine of R S three crore on which bank ठीक है तो आरबीआई ने तीन करोड़ का फाइन जो है वो लगाया था कौन से बैंक के ऊपर? तो दोस्तों उस बैंक का नाम आईसीआईसीआई बैंक है, ठीक है। अगर हम आईसीआईसीआई की बात करें इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? तो इसकी फुल फॉर्म होती है Industrial Credit and Investment Corporation of India.
और इसके अगर हम आईसीआईसीआई की बात करें, इसके सीईओ जो है तो उनका नाम संदीप बख्शी है और इसका हेडक्वार्टर जो है ये बड़ोदरा सिटी जो है तो वहाँ पर इसका हेडक्वार्टर है और उन्नीस सौ चौरानवे, नाइनटीन नाइनटी फोर को जो है आईसीआईसीआई जो है ये बैंक बनता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बना है कि which company became the India's third largest IT company, ठीक है। तो इंडिया की तीसरी बड़ी आईटी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कंपनी जो है तो वो कौन सी बनी है, तो दोस्तों उस कंपनी का नाम विप्रो है, ठीक है। तो विप्रो की अगर हम बात करें, ये इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कंपनी है और ये 1945 को बनती है और इसका हेडक्वार्टर जो है वो बेंगलुरु में है, जिसको हम सिलिकॉन वैली ऑफ इंडिया भी बोलते हैं। और इसलिए बोला जाता है क्योंकि यहाँ पर जो इंडिया, मतलब हमारी, हाँ, इंडिया की जो हमारा स्पेस एजेंसी जिसको हम इसरो बोलते हैं, तो उसका हेडक्वार्टर भी बेंगलुरु में है, तो तभी जो है वो इसको सिलिकॉन वैली जो है वो बोला जाता है। अगर हम सीईओ की बात करें विप्रो के, तो उनका नाम है थेरी डेलेपोर्टे, ठीक है। थेरी डेलेपोर्टे जो है वो, वो विप्रो जो है तो उसके सीईओ जो है तो उनका नाम है। तो दोस्तों ये थे फर्स्ट 15 डेज जो हैं मई के, तो उनके करंट अफेयर्स। और ना सिर्फ हमने करंट अफेयर्स के बारे में सीखा, बल्कि वो जो पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशंस हैं या फिर पर्टिकुलर कंट्री है जिसके बारे में हमने पहले जो है वो नहीं डिस्कस किया था, तो उनके जो इंपॉर्टेंट तथ्य थे, उनका चीफ मिनिस्टर कौन है, उनका गवर्नर कौन है, कि-, किसी कंट्री की करेंसी क्या होती है, उस कंट्री वो कौन सी, कौन से कॉन्टिनेंट में जो है वो पाई जाती है, या फिर उस कंट्री के प्रेसिडेंट का क्या नाम है, तो ये सारी चीज़ें जो है वो इंपॉर्टेंट हो जाती हैं हमारे लिए, क्योंकि जब हम एग्जाम में बैठते हैं तो तब जो है हमें इस टाइप के क्वेश्चन जो है वो देखने को मिलते हैं। तो अगर हम इनको डे बाय डे जो है वो धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप जो है वो इनको सीखते हैं, तो इससे ना सिर्फ हमारी एक मेंटल एबिलिटी जो है तो वो इंक्रीज होती है, बल्कि इससे जो है वो हमारी जो जागरूकता है सोसाइटी के प्रति वो भी हमारी मजबूत हो जाती है। और बस लास्ट में मैं इन्हीं वर्ड्स के साथ विदा लेता हूं कि अपना व्यक्तित्व इस तरीके से डेवलप करिए कि दुनिया आपके बारे में क्या सोचती है, इसका आपके ऊपर कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ना चाहिए, बट आप दुनिया के बारे में क्या सोचते हो और आप दुनिया की किस तरीके से मदद करना चाहते हो और किस तरीके से करते हो, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। और बस इन्हीं वर्ड्स के साथ लेता हूं आपसे विदा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, शबा खैर।